नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल पे। मेरा नाम है sam munde. आज हम बात करेंगे ASIAN PAINTS LIMITED के बारे में। ये सबसे बेहतरीन स्टॉक है लॉन्ग टर्म के लिए, अच्छा सा स्टॉक है, क्योंकि जब ये स्टार्टिंग हुआ था, लिस्टिंग हुआ था, तब बहुत कम था, आज के दिन बहुत ज़्यादा है। तो चलिए उसके बारे में आज बात करते हैं। तो थोड़ा सा ओवरऑल जानकारी लेने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं इसकी एशियन पेंट लिस्टिंग यहाँ पे 31 मई उन्नीस सौ पंचानवे को हुई थी। ये पेंट में आता है। इसका पी देख सकते हैं लगभग 100 के करीब है, इसका सेक्टर का लगभग 26 के करीब है और ये निफ्टी 500 में आता है। तो चलिए थोड़ा सा नीचे आते हैं और इसका जो हम बात करेंगे वो इंट्राडे की बात करते हैं। यहाँ पे लगभग यहाँ पे इंट्राडे में तीन हज़ार दो सौ सिक्सटी सेवन पे गया था और यहाँ पे हाई गया था उसका 3370 पे गया था और उसका एक साल का लो यहाँ पे 2260 गया था, वो 26 फरवरी 2021 को गया था और उसका हाई गया था उसका आप यहाँ पे देख सकते हैं 10 जनवरी 2022 को गया था। इसका हाई गया था तीन हज़ार पाँच सौ नब्बे गया था, तीन हज़ार पाँच सौ नब्बे गया था। ये एक साल का हाई यहाँ पे देख सकते हैं। उसका फंडामेंटल थोड़ा सा स्ट्रांग है, बहुत ही स्ट्रांग है, थोड़ा सा नहीं बहुत ही स्ट्रांग है। यहाँ पे देख सकते हैं मार्केट कैप कितना है, इसका पी कितना है और ये शेयर होल्डिंग यहाँ पे प्रमोटर के पास कितनी है, लगभग 52.79 के करीब है। यहाँ पे एफ आई के पास देख सकते हैं कि लगभग 20-21 के करीब है, डी आई के पास लगभग 6 के करीब है और यहाँ पे अदर के पास लगभग 3 के करीब है, कॉर्पोरेट के पास लगभग साढ़े पाँच के करीब है और पब्लिश के पास लगभग बारह के बारह के ऊपर है थोड़ा सा। तो ये तो हो गई थोड़ा सा आपको प्रमोटर के बारे में जानकारी। तो आज थोड़ा सा मार्केट डाउन था, निफ्टी लगभग एक सौ चौहत्तर पॉइंट नीचे फिसला है। यहाँ पे देख सकते क्वार्टरली रिजल्ट देख सकते हैं इसके। तो यहाँ पे हम क्वार्टरली रिजल्ट चेक करेंगे, यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं। तो अलग-अलग नेट सेल कितना हो गया इसका पूरा तरीके से आप अदर इनकम क्या है सब इसमें अलग-अलग तरीके से देख सकते हैं। तो ये यहाँ पे थोड़ा सा और नीचे आते हैं, एनुअल रिजल्ट के बारे में बात करेंगे हम यहाँ पे। तो यहाँ पे देख सकते हैं नेट कितना हो गया है उसका, अलग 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 ईयर्स में कितना यहाँ पे ग्रोथ हो गया, cost of sold, profit, GP margin. थोड़ा सा और नीचे आते हैं थोड़ा सा वीडियो को पॉज अप करके ये आंकड़े देख सकते हैं, ऐसे कोई जल्दबाजी नहीं होगी। तो यहाँ पे रिजल्ट बैलेंस शीट के बारे में बात करें तो शेयर होल्डर के पास कितना कितना फंड है, यहाँ पे कितने कितने उसने बढ़ाया है वो यहाँ पे देख सकते हैं। तो अलग-अलग तरीके से आप खुद थोड़ा सा चेक कर लीजिए। कैश फ्लो में भी बात करें तो कैश फ्लो में देख सकते हैं। यहाँ पे फाइनेंशियल रेशियो के बारे में बात करें तो फाइनेंशियल रेशियो के बारे में बात करते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये फाइनेंशियल रेशियो है, बुक वैल्यू कितनी है, आर ओ ई कितना है, आर ओ ई कितना है, आर ओ सी कितना है। यहाँ पे इसका कैश फ्लो देख सकते हैं, इसका टोटल डेप्ट ऑफ इक्विटी भी देख सकते हैं कि कितना इसमें अलग। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये स्टॉक सिस्टम पे अच्छा खासा मूवमेंट कर रहा है। यहाँ पे एक छोटा सा ग्रीन कैंडल हमें मिलना चाहिए, बड़ा सा, छोटा सा बोला तो बड़ा सा मिलना चाहिए। जब जहाँ फॉलो आता है तब तो अच्छा खासा इसने, इसने दिया है आपने आपको यहाँ पे अच्छा खासा। यहाँ पे देख सकते हैं ये साइडवेज राइजिंग था, ये स्टॉक भी यहाँ से देख सकते हैं सिग्नल मिला, बड़ा सा मिला, यहाँ पे आपने ले लिया। तो यहाँ पे आपका हो सकता है कि आपका स्टॉप लॉस हो गया, लेकिन आपने आप थोड़ा सा जल्दबाजी की होगी तो आपका हिट भी होगा टारगेट। यहाँ पे टारगेट था आपका मेरे ख्याल से। ये तो हो गई। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे सपोर्ट मिला, यहाँ पे राइजिंग हो, यहाँ, यहाँ से राइजिंग हुआ है, लेकिन सपोर्ट हमें यहाँ पे मिला इस कैंडल के ऊपर, तो हमने यहाँ पे बाई किया तो अच्छा खासा ये मूवमेंट पकड़ लिया उसने। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये तो हो गई। यहाँ पे थोड़ा सा फॉल आया, उससे अच्छा खासा इसने सपोर्ट में भी अच्छा खासा बड़ा सा कैंडल मिला, लेकिन स्टॉप लॉस हो गया हमारा इस। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे सपोर्ट मिला, इसके बाद हमने थोड़ा सा यहाँ पे अच्छा सा ऊपर चला गया। तो जहाँ जहाँ यहाँ पे सपोर्ट मिला ऊपर चला गया, जहाँ जहाँ सपोर्ट मिलता है वहाँ वहाँ वो मेरे ख्याल से ऊपर यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मिला, यहाँ पे मिला। तो और भी स्टडी करने के बाद आपको चार्ट के ऊपर हम बहुत सारी स्टडी कर सकते हैं, इसको कोई बात नहीं है। तो ये तो स्टॉक हो गया, तो हमारे हिसाब से ये स्टॉक तो आपके सामने हो गया। इसका आप देख सकते हैं, इसका जो रेजिस्टेंस जोन देख सकते हैं और सपोर्ट जोन देख सकते हैं। लगभग 3000 के नीचे मेरे ख्याल से नहीं आएगा। और दूसरा रेजिस्टेंस सपोर्ट जोन भी आप इसमें देख सकते हैं कि इसका क्या होने वाला है। तो इसका हम वो भी देखते हैं, इसका सपोर्ट जोन ये भी हम कह सकते हैं कि ये भी हो सकता है कि इसके नीचे ना आ जाए, लेकिन ये ब्रेकडाउन भी कर सकता है, ऐसा नहीं है क्योंकि इसने यहाँ पे इससे नीचे आया तो यहाँ पे बना था, लेकिन यहाँ पे इसके, इसके बाद ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, उसके बाद ये यार यहाँ पे देख सकते हैं, इसके बाद ये, तो अच्छे खासे सपोर्ट जोन और रेजिस्टेंस जोन आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे होंगे। तो उतना भी नहीं खेलते यहाँ पे ये सबसे बढ़िया है, 3000 के ऊपर से नीचे से तो नहीं आएगा, लेकिन हम आपको यहाँ पे जानकारी के लिए बता रहे हैं, लॉन्ग टर्म के लिए, शॉर्ट टर्म के लिए या फिर मिड टर्म के लिए अच्छा खासा आप उसमें पैसा बना सकते हैं।
ये तो हो गई आपको चार्ट के बारे में बात है। चलो हम स्टॉप लॉस के बारे में बात करते हैं। तो हमारा टारगेट हम रखेंगे लगभग तीन हज़ार चार सौ बाईस का रखेंगे। एंट्री हम लेंगे यहाँ पे तीन हज़ार दो सौ अस्सी के ऊपर लेंगे और स्टॉप लॉस हम यहाँ पे रखेंगे तीन हज़ार दो सौ नौ का स्टॉप लॉस से रखेंगे। ये तो हो गई एंट्री। ऊपर नीचे आप दो तीन रुपए कर सकते हैं। स्टॉप लॉस और टारगेट आप सेट करके ही ट्रेड कीजिए यहाँ पे। तो हम इसके बारे में ही बात करेंगे। तो ये तो आपके लिए था। तो ये अच्छा खासा सपोर्ट हमें मिल रहा है। तो यहाँ से थोड़ा सा हमें सिग्नल मिलना चाहिए कि हमें थोड़ा सा यहाँ पे हमें ग्रीन कैंडल मिलना चाहिए और हम ये स्टॉक आप उसे मिड टर्म के लिए कर सकते, लॉन्ग टर्म के लिए भी कर सकते हैं और अच्छा खासा भी मूवमेंट भी कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही था।